इसको लो बहनों भाईयों आप सभी को जय मसी की कुछ परिवारिक वैस्तिता के कारण मैं पिछले दिनों में प्रभु की सेव काई नहीं करने पाए इसलिए आप सभी से शमा चाहती हूँ और आज हम कुछ बचनों के द्वारा बहुत कुछ गंभीर बातों को समझेंगे, सीखेंगे और जानेंगे कि आज प्रभु हमसे किस विशे में बात करना चाहता है बचन के द्वारा हम इन बातों को सीखने और जानने पाएंगे, आईए हम पहले छोटी सी प्रातना करते हैं, फिर हम बचन की सिवकाई में आगे बढ़ेंगे, धन्यवाद, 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 पिता परमिश्वर, भूर के प्रकाशने के साथ तुने हम हमें से हर एक प्रभुजी अपनी आशीशрий से मला-माल रखा है, धन्यवाद, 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 ति इस्तूति हो तेरी प्रशंता हो, तेरी जैजे कार ओ पिता, विंति और प्रातना हैं, पिता परमिश्वर. हाँ पिता, इस समें तूम में से हर एक मजबूत होने पाए सामर्थी होने पाए पिता और पिता परमेश्वर यह जो वचन रुपी बीज है यह हर एक के हिर्द्वे में प्रभुजी पढ़ करके फल्वंद होने पाए और प्रभुजी सौ गुना फल लाने वाला हो सके पिता तो उसे ही विंतिय और प्राथना है मेरे संगर साथ हो मैं तुझे आमंत्रित करती हूं कि पिता जो वचन तुने मुझे दिया है वो मैं नहीं परन्टू तु मेरे मुख से होके बोल हां पिता विंतिय और प्राथना है मौसम को और अन्य शैतानी गतिविधियों को अपनी नियंतर्ण में रखना और पिता होन पूसमर्ठी बोला जाये मेरे मस्तिष को मेरे मन को मेरी आत्मा को मेरी जीप को मेरे होटों को असम नियंतरन में रखन cambiar में ताकि जो कुछ Q effectivement आप प्रभुजी बोला जाए पिता बिंति और प्रात्ना हैं पिता परमिश्वर मैं अपने सारे छोटे बड़े भाई बहनों को जो फेस्बुक लाई पर तेरे सुषमा चार प्रचार में लगे हैं पिता हर एक प्रीयों को तिरे सामर्थी हाथ में सौपती हूं और बिंति और प संबों को तैयार किया है धन्यवाद पिता धन्यवाद और हर एक सुषमा चार प्रचार में पिता आत्मा की सच्चाई से पवित्रात्मा की सामर्थ से प्रभुजी तेरे सुषमा चार प्रचार में हूं कर रहे हैं पिता हम बिंति और प्रात्ना है पिता प्रमिश्र हर एक रांप моей प्रम के कि महीं दें स सा अपनी पागान्रा और उनके परिवार को उनको एक अच्छा स्वास सदे पिता हाँ प्रबुजी जो भ basketball सब्सक्त्रा धुक्र implan haragot प्रविटियों में प्रभुजी कामकरने वाले हो और वचनों heav जीपिर सवर्गी राज में आने पाएं willingness नहीं सारा आदर इजड महिमा घुझाय갈ोذ ज़ता मेरे श्वर्ण का पवित और मीठे नामे होके मांगती हो, आमीन, आमीन, और आमीन, बैनों भाईओ, आज मैंने विशे लिया है, गिफ्ट आफ गॉड, आशीश, या ब्लेसिंग, इसको हम ब्लेसिंग भी कह सकते हैं, यह जो आशीश है, या गिफ्ट आफ गॉड है, यह अगर हम देखें, भजन सहीता 128, भजन सहीता 128 में हम पाते हैं कि परमेश्वर का भ्हय मानने की आशीश, जब हम परमेश्वर के भ्हय में चलते हैं अपने जीवन को ले करके, तो हमारे जीवनों में परमेश्वर बहुत प्रकार की अंगिनत आशीशे देता है, तो मैं पढ़ना चाहूंगी, भजन सहीता 128 पूरा, एक सरे के छे पत तक, और ये जो आशीश है, ये पारिवारिक आशीश है, तो पहला है इसका पद, क्या ही धन है हर एक, जो यहवा का भ्हय मानता है, और उसके मारगों पर चलता है, तू अपनी कमाई को निश्य खाने पाएगा, तो धन्य होगा, और तेरा भला ही होगा, तेरे घर के भीतर तेरी इस्त्री फलवन्त दाकरता सी होगी, तेरी मेज के चारो और तेरे बालत जल पाई के बहुत है सी होगे, सुन, जो यहवा का भ्हय मानता हो, वह ऐसी ही आशीश पाएगा, यहवा तुझे सियोन से आशीश देवे, और तू जीवन भर यरुश्यम क का कुशल देखता रहे, वरंतु अपने नाती पोतों को भी देखने पाए, इस्राइल को शान्ती मिले, यह जो भजन 128 है, यह पारिवारिक आशीशों के विशे में है, और इसमें जो चार व्यक्तिगत आशीश है, और अगर हम यह देखे तो पुराने नियम में, और ने नियम में भी, आशीश शब्द बहुत बार आया है, ठीक है, और जो आशीश है, उसका जो बोलचाल की भाशा में अगर हम कहें, कि इसका अर्च क्या है, आशीश का अर्च क्या है, तो कल्यान की घोशना करना, हम जब अपने छोटों को आशीश देते हैं, तो हम उन करते हैं, लेकिन हम विश्वासियों के लिए सबसे महत्पूर्ण बात है, कि हमें परमेश्वर पिता की आशीश में या आशीशों में आगे बढ़ना है, बोलचाल की भाशा में तो हमने बता दिया, आर्थ बता दिया, कि कल्यान की घोशना करना, यह सांसारी इसाब से है, आशीश की कार्थ, लेकिन जब हम आत्मिक आशीश की बात करते हैं और आत्मिक्ता की बात करते हैं, तो हम इस बात को जानते हैं कि महत्पूर्ण है मेरे और आपके लिए, जितने भी विश्वासी भाई बहने सब के लिए, कि हम परमेश्वर पिता की आशीश में आगे पुट्रे TMा के द्वार पर दोती है रहना था पवित्रात्मा हमें आशिश दिता है फिर में heftी सासाथ पिता और पृत्र इश्यश मसी्ह के द्वारा भी हमें आशिश प्राप्त होती है हम जब पुराने नियम को पढ़ते हैं तो उसमें परमिश्वर पिता ने अंगिनत आशिशे दी अपने नभीयों को जो भविश्वक्ता थे उनको और जो उसके चुने हुए लोग थे उसको और साथ ही इसराइल को इसराइल जो देश है इसराइल तो खेर देखिए एक नाम था और जिसका नाम था उसको परमिश्वर ने आशिश दी और कहा कि तेरा नाम आश से ये नहीं होगा परंतु क्या होगा इसराइल होगा तो जो ये देश है इसराइल जो देश है वास्तों में एक वेक्ति का नाम था पहले ठीक है रहो और उससे फिर इस देश का नाम पढ़ा तो परमिश्वर ने देखिए उसको कितनी बड़ी आशिश दी और पुरानी नियमें हम इस बात को देखते हैं और परमिश्वर पिता ने अबरहाम को आशिश दी और दूसरा य कि आशिश आदम को दी धिए आदमinea को है ना परमिश्वर ने कहकर उन्हें आशिश दी फूलो फलो और समुद्र के जल में भर जो है ना और को उत्पत्ति एक 28 ये परमिश्वर ने परमिश्वर पिता द्वारा आदम और हवा को सबसे पहले आशीश दी और क्या कहा अधिकार दिया आशीश के साथ अधिकार दिया सब प्राणियों जो पर जजल में हैं आकाश मिचरन करते हैं या प्रिस्वी पर रहेंगते हैं सब पर परमेश्य पिता ने आदम और हवा को अधिकार दिया ठीक है ना तो तो कितनी बड़ी आशीश आदम को परमिश्र पिता ने दी थी, हम जब पुराने निये में पढ़ते हैं उत्पत्ती, तो परमिश्र पिता ने सबसे पहली आशीश आदम को ही दी थी, और दूसरा फिर अगर हम देखे उत्पत्ती दो और उसके तीन में, तो परमिश्र पिता उस साथवे दिन को और पविज्र भी ठहराया फिर अगर हम देखे मलाकी 3 और 10 में तो परमिश्वर पिता ने अप्रम पार आशिश की वर्षा की बाद की है है ना आकाश के जुरों के तुमारे लिए खोल कर तुमारे ऊपर अप्रम पार आशिश की वर्षा करता हूं कि नही देखो ना मैं कितनी आशिश देता हूँ है ना और अप्रम पार आशिशे जब हम परमिश्वर पिता के पीछे चलते हैं और उसकी आज्याओं का पालन करते हैं तो हम यह देखते हैं कि परमिश्वर पिता हमारे जीवनों में अप्रम पार आकाश के ज़रों के खोल करके आश आशीश की वर्षा करते हैं फिर अगर हम देखें वैवस्था विवरन में वैवस्था विवरन 28 में परमेश्वर पिता ने कितनी सारी आशीशें दी हैं वैवस्था विवरन 28 पूरा आशीश वचन है ठीके ना यदि पहला पद पढ़ना चाहूंगे 28 का वैवस्था विवरन 28 उसका पहला पद यदि तु अपने परमेश्वर यहवा की सब आग्या है जो मैंने आज तुझे सुनाता हूं जो मैं आज तुझे सुनाता हूं चौकसी से पूरी करने को चित लगा कर उसकी सुने तो वह तुझे पृत्वी की सब जातियों में स्टेश करेगा दूसरे अध्या में फिर अपने परमेश्वर यह होगा की सुनिने के कारण यह सब आशीरवात उसका पूरे होंगे कौन कौन से आशीरवात धन्य हो तु नगर में धन्य हो तु खेत में धन्य हो तिरी संतान और तेरी भूमी की उपज और गाए भेड़ बकरी आदी पशुओं के बच्चे धन्य हो तेरी टोकरी और तेरी कट होती टोकरी मतलब रोटी रोटी की टोकरी है ना कट होती मतलब पानी जो पानी जिसमें भरके रखा जाता है और धन हो तू बीतर आते समय और धन हो तू बहार जाते समय यह हुआ ऐसा ही करेगा कि तेरे शत्रु जो तुछ पर चड़ाई करेंगे वे तुझ से हार जाएंगे वे एक मार्ग से तुछ पर चड़ाई करेंगे परंतु तेरे स सामने से साथ मार्ग से होकर भाग जाएंगे देखिए कितनी अच्छी बात है आशीश वच्चे नहीं ये अवेवस्था विवरन अठाइस और इसमें अपरमपार आशीशों के बारे में परमिश्र पिता ने हमको बताया है अगर हम आप नए नियम में देखें तो नए नियम में हम यह देखते हैं कि जैसे मत्ती, दस और उसका बारा घर में प्रवेश करते हुए आशीश तो इश्वसी ने क्या कहा मत्ती, दस और उसके बार में वच्चन को पढ़ना चाहूंगी घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना, ये बात हो रही है बारहा प्रेरितों की सेवा के कार, इश्मसीर उनको समझाया और बताया कि भाई तुमको किस प्रकार से किन किन चीजों को ध्यान में रखते हुए सुसमचार प्रचार करना है तो क्या बोला, ग्यारवा पद भी पढ़ना चाहूंगी इसका, दस का ग्यारवा, जिस किसी नगर या गाउ में जाओ तो पता लगाओ कि वहां कौन योग हैं और जब तक वहां से ना निकलो उसी किया रहो, फिर बारवा घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना प्रवेश मसीने क्या बोला, जिस भी घर में हम जाते हैं, तो हमें क्या देना है, उस घर के लोगों को और उस घर को आशीश देना है, फिर अगर हम देखें मर्कुस 6 और 41, मर्कुस 6 और उसका 41 पद, जब हम भोजन करने बैठते हैं, तो भी हमें क्या करना है, प्राचना करना है, और मर्कुस 6 और 41, उस ने उन 5 रोटियों और 2 मचलियों को लिया, और सर की और देखकर धन्यवाद किया, और रोटिया तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया कि वे लोगों के कोपरों से, और वे दो मचलिया भी उन सब में बाट दी, उसने आकाश के और परमिश्वर को देखके धन्यवाद दिया है ना, और परमिश्वर से इस रोटी के लिए और इस मचली के लिए आशीश मा पांगी, तो हम ये देखते हैं, कि जितने लोग थे उस में से 5000 केवल पुरुष थे, इसमें नहीं दिये, ना बच्चों के संक्या दिये, परंतु 5000 पुरुषों की संक्या जरूर दिये, मतला पांच हजार पुरुष है तो इसलिया भी है और बच्चे भी है ना उन सब ने पांच रोटी और दो मचली में भर पेट भूजन किया तो वो कैसे हुआ जब इशुमसी ने परमिश्वर पिता से उस रोटी पे और उस मचली पे आशीश मांगी और वो इतनी आशीशीत हुई और धन्यवाद दिया तो हम जब भी भूजन करने बैठते हैं तो हम क्या करते हैं पिता परमिश्वर को धन्यवाद देते हैं और ये ह हमार मिश्वासी का पहला कर्तव है कि हमें परमिश्वर पिता को बोर के प्रकाश से लेके जब हम अपने बिच्छोनों पे सोने के लिए जाते तब तक धन्यवाद देना है और भोजन के समय तो देना ही देना है तो यहां पर हम देखते हैं कि मर्कुस 46 में इश्वमसी ने आ दाशीश मांगी पिता परमिश्वर से और परमिश्वर पिता को धन्यवाद दिया भोजन के लिए उसके बाद में है इसी का मर्कुस का 1915 इश्वमसी के चेड़ मर्कुस प्रभु भूज के समय भी हम देखते हैं मर्कुस चगदा और उसके बाइस में कि इश्वमसी ने धन्यवाद करके उस रोटी को लिया और तोड़ा है ना और अपने चेलों को बाटा ठीक है ना तो जैसा परमिश्वर इश्वमसी ने अपने चेलों को समझाया सिखाया कि हमें आशीश मांगना है पिता परमिशर से और पिता परमिशर को उस आशीश के बदले हमें क्या देना है इफिसियो एक और उसके तीन में ज़सा हम पढ़ते हैं इफिसियो एक और उसका तीसरे पद में हमारे प्रभुईश्य मसी के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसी में स्वर्गी स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीश दी है आत्मिक आशीश है ना तो अगर हम आत्मिक आशीश भी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूत है आत्मिक आशीशों की जिसके द्वारा हम हमारी आत्मा परमेश्वर पिता के द्वारा इश्वर मसी के द्वारा दी गई आशीश से हमारी आत्मा क्या होती है मजबूत होती है सामर्थी होती है और शैतान की हर एक जो कुचक्र है या जो उसका जो जो वो हमें बहलाता है या जो हमें संसारिक्ता में की और वो खीचता है इन सब बातों से फिर हम अलब हो जाते हैं क्योंकि हमारे साथ फिर अप्वों है आशीश जो है वो सभी के लिए है मत्ति 5 और 45 को अगर हम पढ़ते हैं कि वहाँ पर इशुमसी ने आशीश पिता परमेश्वर ने हर एक को आशीश दिये है ना जैसे इसमें लिखा है मत्ति 5 और उसका 45 जिससे तुम अपने स्वर्गे पिता की संतान ठहरोगे क्योंकि वह भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्ष उदय करता है और धर्मी और अधर्मी दोनों पर महिं बरसाता है और वह किसी, के साथ पक्षपात नहीं करता, वह दोनों को आशीश देता है कि अगर हम पर देखें मतीאת के 33 में शकूत में शत्रु वो से प्रेम करने के लिए भी हमिन प्रभी सुनसी ने सिखाया है तुम सुन चुक्आ हो कि कहा गया था अपने पальная परोसी से रहना है और अपने मैरी से बैर, परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने बैरियों से प्रेम रखो, और अपने सताने वालों के लिए प्राथ ना करें। अगर हम पुराने नियम में देखें, तो अबराहम या इबराहीम को पिता, आशीश का मूल पिता ठहराया गया है, है ना, और अगर हम देखें, उत्पत्थी, उत्पत्थी 17 का पाच, इसलिए आप से तेरा नाम अबराहम न रहेगा, पर तेरा नाम अबराहम, अबराहम का बता होता है, बहुतों का पिता, होगा क्योंकि मैंने तुझे जातियों के सबुका मूल पिता ठहरा दिया है, है ना, तो अबराहम को भी अंगिनत आशीशे दी, हैंगा, फिर दाउद को हम देखते हैं, हैना, दाउद को हम देखते हैं कि पिता परमिशर ने जब वो बच्चा ही था तब उसको चुना और चुनकर कि जब उसके उपर पवितरात्मा बल से उतरता था देखिए कितनी अच्छी और अनोखी बात है कि पवितरात्मा दाउद के उपर बल से उतरता था क्योंकि परमिशर उसके साथ था इसलिए उसने तो इतने बड़े गोलियत को जो से कितना बड़ा था बापने बाप है ना उसको एक पत्थर में गोफन की एक पत्थर में उसको उसने मार डाला था, उसके सेर पर लगा था और वो मर गया, अगर हम देखें, यह हचकेल, 34 और उसका 26 और 27 वह पद, आशिश की वर्षा दाउद के लिए, मैं 25 से पढ़ना चाहूंगी, यह हचकेल, 34 और 25 से, मैं उनके साथ शान्ती की वाचा बांधूंगा, और दुस्ट जन्तूं को देश में न रहने दूँगा, अतावे जंगल में निडर रहेंगे, और वन में सोएंगे, मैं उन्हें और अपनी पहाडी के आसपास के स्थानों को आशिश का कारण बना दूँगा, और मैं ठीक समय में बरसाया करूँगा, और वे आशिशों की वर परमेश्वर पिता ने अबरहाम को आशिश दी, वैसे ही परमेश्वर पिता ने दावुद को भी आशिश दी है, और हम यह देखते हैं कि जो सबसे पहले तो यही बोला ना, जो भजन सहीता 128 में क्या ही धन्य है, हर एक जो यहुआ का भहमानतार उसके मारुगों पर चलता है, तो यह पारिवारिक आशिश है, और यह धर्मी मनुश्यों के लिए दस आशिशे प्रदान किये पिता परमेश्वर ने, पद एक से लेके चार तक, तो क्या क्या आशिश है, वे अपने परिश्रम का फल आनंद से लेंगे, मतलब हम जो भी काम करते हैं, है ना, चाहे सर जो भी है, वो सब आशिशित होंगे, है ना, आशिशित है, यहाँ परमेश्वर पिता इस बात को प्रगट कर रहे हैं, कि वे अपने परिश्रम के फल का आनंद लेंगे, पद दो में, तू अपनी कमाई को निश्य खाने पाएगा, तू धन्य होगा और तेरा भलाई होगा तो जितने भी लोग विश्वासी भाई बहन हम देखते हैं, है ना, कि वो अपने, जो कुछ भी वो काम करते हैं, ठीक है ना, और उसके कमाई करते हैं, तो उसके द्वारा वो उनका जो पैसा है, वो बिमारी हारी में नहीं जाता है, है ना, या कोई गलत काम में नहीं जात क्योंकि उनकी कमाई पर कौन्हेसsecond कि आशिष दे रहा है फिर प्रसंद रहेंगे त यह फिर सबस्तिक स्यानल है जितने भी भाईव हैं, मसीई भाईव हैं, हम सब प्रसंद रहते हैं, खुश रहते हैं, क्योंकि पॉलुस प्रेजित ने कहा है, प्रभू में सदा अनन्दीत रहो, तो हम उठते बैठते चलते सोते, पूरे समय होँरे चेहरे पर मुस्कुराट रहती हैं, और हम निराश नह अपना पूरा भरोसा पिता परमीशोर पर करके उससे प्रात्ना करते हैं, तो हम इस बात से अनंदित रहते हैं, कि अब हमारा पिता परमीशोर जो स्वर्ग में हमारी प्रात्ना को सुनता है, और सुन करके हमें क्या देता है, नाम बनाम चंगाई देता है, प्रभुषमसी के के नाम में है ना उसी के नाम से हम चंगाई मांगते तो मेरा ही कहने का मतलब है कि यहां पर हमें बताया जाता है बताया जा रहा है कि हम सब मैंने किसी भी मसी भाई बहन को किसी भी बात के लिए कभी भी मेरी मंडिली में भी ऐसा नहीं है कि सब बहुत धन्वान लोग है परन्तु रोते या कलपते नहीं देखा कि आरे मैं हमारे पास यह चीज नहीं है वो जो कुछ है उसमें बहुत अननलित रहते है और अरे जिदी आपन मक्य के रोटी खाएंगे आओ घर आओ और जो भी साथ पात है आपन खाएंगे आओ पर हमारे घर आओ तो इतना अच्छे से खुशी-खुशी हम लोगों को असे बात करते हैं मंत्रन देते हैं हमको कि जो भी अपने पास में आपन मिल जूल के खाएंगे और पूरे समा अनन्दित रहते हैं तो यह कौन दे रहा है उनको यह टॉनिक जो है आनन्द जो खुशी का टॉनिक है हमारा वचन हमें देता है और वचनों के द्वारा ही तो हम जड़ाए जाते है और हर बात मिलके भलाई उत्पन होती है हमारे जीवनों में फिर उनके पतिनिया फल्वंथ होगी पद तीन जैसे बोलता है तेरे घर के अंबीतर तेरी इस तरी फल्वंथ दाखलता सी होगी है ना दाखलता कितने घनी रहती है दाखलता अंगूर की हो चाह जिसकी भी हो तो हम ये देखते हैं कि सच में हमारी जो बहने हैं और जो हमारे घर में माताएं हैं और हमारी दादी नानी सब बहुत बहुत आशीशित रहती थी और हम भी आशीशित हैं तो हमारे घरों में कोई चीज की कमी घटी नहीं रहती हैं हमारे किचिन में विजेश करके मैं ये बा जब भी आटा निकाला रोटी बनाने की लिए तो उन्होंने थोड़ा आटा अलग रग दिया आजका चावल निकाला तो आजका चावल अलग दिया जो कुछ भंद रहा है उंके घर में दिन भर में सुबह स limited वो सब थोड़ा करके अलग निकालता जाती ब् उसको ले जाके वो चर्श में देती, तो आके लिए वो नहीं, पूरे केरल में ये परंपरा है, परंपरा अगर हम कहें तो, और फिर पास्टर जो रहते हैं, वो इन चीजों को गरीबों को या जिनको आउशकता है उनको वो चीजे दे देते हैं, या उनसे जो बहुत सारे ल कारण है, कि हम अपने लोगों को कि सुधी रखते हैं, उनके भी भोजन की चिलता हम करते हैं, तो यह बहुत अच्छी बात है, और यह काम कौन करता है, घर की इस्त्रिया, क्योंकि वो कैसी है, फल्वंत दाखलता के समाने, दाखलता बहुत घने उसमें जो दाखलता है, ज दाखलता बेल रहती है, और बहुत गुच्छों में उसमें अंगूर लगते हैं, तो ऐसी हम सब हैं, हम जितनी भी महिलाएं हैं, मैं सब के लिए यह बात बोलूँगी, कि हमारे मन में कभी नहीं आता, कि हम, अगर हमारा परोसी हम कोई पता चलता है, कि किसी कारण वंश उ कोई घटना दुरघटना हो गई है, तो हम पूरी कोशिश करते हैं, है ना, कि हम कैसे भी करके उन तक सारी खाने पीने की चीज़े पहुंचा है, और अपनी मंडली में भी अपन करते हैं, इस प्रकार से, तो ये एक आशीश की बात है बहनों भाईयों, और ये आशीश वा आप अपने इश्वर से डरते हैं, और डर करके आप अच्छा काम करते हैं, सब के लिए अच्छा सोचते हैं, तो ये उनकी गवाई है, अपन सब के लिए, तो इसमें परमेश्वर की बढ़ाई हो, परमेश्वर को महीमा मिले हैं, और फिर है दुसरा, उनके संटान, बढ़ते हुए पौधों के समान स्वस्त होंगे जलपाई तो यहां हम सब्सक्राइब जलपाई करे जलपाई को पोधा है। कभी मुरजाता नहीं है घृणाने पौधा और उसी तरह से हमारे बच्चे भी में हमें दान के रूप में पितह परमिश्व के सराफ्ठी हों एंधा और ये जो बच्चे हैं कैसे रहते हैं सवशत वर्हले C Crush की आशिष और साध्यी की पढ़ते लुगते हैं और माता-पिता के लिए वे जब हमारी बच्चे चर्च एक्टिविटी में रहते हैं बतार संडे स्कूल में, है ना, तब हम यह देखते हैं कि जैसे उनको सिखाया जाता है, समझाया जाता है, बताया जाता है, चोटी-चोटी कहानियों के द्वारा, योना नभी की कहानी के द्वारा, है ना, और और भी बहुत सारी कहानी है, उनके द्वारा जब बताया जाता ह तो वो हम लोगों से आके प्रशने करते हैं और जिग्यासा है उनके मन में कि आदम ने फल क्यों खा लिया था मम्मी फिर क्या हो फिर इशु पापा क्यों नाराज हो गया अब परमिश्र पिता को ज़्यादा वो नहीं बोल पाते थे इशु पापा क्यों नाराज हो गया तो इनों न फ़ाली तो कहा था तो पिर उनको हम लोग समझाते थे, और जब ऐसी शिक्षा युई.. वचन की शिक्षा जब हम अपने बच्चों को देते है बच्पन से तो निशित रूप से मानिए बैनों भाईयो, धीरे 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 जब इन वच्चनों के द्वारा अपने जी तो हस्ट फुस्ट रहते हैं और अलग से दिखते हैं हमारे बच्चे हमारे बच्चे जो रहते हैं जो वो बिल्कुल अलग से क्रिष्टन बच्टे मसी बच्च लेखे थे फिर आगर हम देखें में परमिश्वा द्वारा आशहलीशильно होनुगे और निशित रूप से जब वो भी बच्चन को लेके चलते हैं, पढ़ते हैं, समस्ते हैं, तो वो भी परमिश्यर के द्वारा आशिश को प्राप करते हैं वे अपने जीवन भर धन्य रहेंगे, वे दिर्ग जीवन जीएंगे, और वे शान्ती को देखेंगे, तो यहाँ पर लिखाया ना, चटवे पद में, 128 का चटवा, वरन तु अपने नाती पोतों को भी देखने पाएं, इस्राइल को शान्ती मिले, तो जो हमारे भुजर्ग लोग हैं, वो उन्होंने हमको देखा हैं, है ना, और हम अपने नाती पोतों को देखने पाएंगे, तो यह परमेशर के द्वारा आशिश है, और अगर हम यह देखें, कि प्रभू इश्वमसी को भी सारा अधिकार परमेशर पिता ने दिया, है ना, मत्ती 28 और उसका, अग इसनी सारी आशिशे पिता परमेशर ने इश्वमसी को दी, कौन कौन सी, मत्ती 28, उसका 18, इश्वमसी ने उनके पास आकर कहा, सर्ग और पित्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसलिए तुम जाओ, सब जाती के लोगों को चेला बना, और उन्हें पिता और पु मैं जगत के अंतक सदा तुमारे संग हूँ, यहां पर पिता परमेशर ने इश्वमसी को भी पूरे संसार का अधिक स्वर्ग और पिस्वी का पूरा अधिकार किसको दिया है, प्रभु इश्वमसी के पास, प्रभु इश्वमसी की आशिश को परमेशर ने आशिश दिये ह क्योंकि प्रयोजन से इस प्रित्वी पर उन्हें भीजा था तो प्रभु इश्यमसी ने उस कारे को पूरी शिद्दत से प्रित्वी पिता की आज्या का पालन किया और उस कारे को किया है और करके प्रित्वी को महिमा दी तो इसलिए प्रित्वी प्रित्वी का पूरा अधिक इशुमसी के पास है आज न्याय करने का भी अधिकार है इशुमसी के पास फिर मरियम मरियम को भी पिता परमेश्वर ने आशिश दी अनुग्रह की आशिश दी लूका एक और उसका 28 अगर आपन पड़े तो उसमें जो जिब्राइल है वो उसके साथ वारता लाप करता है मरियम के साथ में और क्या कहता है स्वर्ग दूद ने उसके पास वीतर आकर कहा आनंद और जय तेरी हो जिस पर इश्वर का नुग्रह हुआ है तो यह जो आशिश वचन है यह स्वर्ग दूद जिब्राइल के द्वारा माता मरियम तक पहुंचे थे और यह अनुग्रह की जो आशिश है वो पिता परमिश्वर ने माता मरियम को दी थी उसकी बाद मेंगर हम देखिए आशिश मनुष के द्वारा मनुष के लिए भजन सहीता 134 का पुरा पढ़ना चाहूंगे भजन सहीता 134 खे यहुआ के सब सेव को सुनो तुम जो रात रात को यहुआ के भवन में खड़े रहते हो यहुआ को धन्य का हो अपने हाथ पविज्विस्थान में उठाकर यहुआ को धन्य का हो यहुआ जो आकाश और प्रिट्विका करता है, वो सियोन में से तुझे आशीश देवे, है ना, तो जब हम एक दूसरे को आशीश देते हैं, तो यह आशीश कहां से आती है, मेरे उपर या हमारे उपर, कहां से आती है, परमिश्वर पिता के द्वारा आती है, है ना, और पहला कुरंथियों चार और उसका बारवे पद को पढ़ना चाहूँगी मैं और अपने ही हाथों से काम करके परिश्रम करते हैं लोग हमें बुरा कहते हैं हम आशिश देते हैं वे सताते हैं हम सहते हैं लिए यहां पर पॉलूस बिल्कुल इस परस्त बात बूल रहा है वहनों भाईयों कि चाहे कोई हमें सताए हमें बुरा भला कहें और हम देखते हैं आज देख भी रहें कि किस प्रकार से हमारे चर्चे इसको जलाया जा रहा है हमारे पास बानों को प्रतारित किया जा रहा है लेकिन इसके बावजूद भी हमको क्या करना है उनको आशीश देना है क्योंकि पॉलुस इश्यमसी के समय में भी इश्यमसी को सताया गया पॉलुस के समय में भी हम देखते हैं इश्मसी ने उनको, जब इश्मसी को थपड मारे जा रहे थे, उसके मुह पे थूका जा रहा था, उसको काटों का ताज पहनाया जा रहा थे, तो क्या उसने विरोध किया? बिल्कुल नहीं किया, है ना, बल्कि उसने पहली बानी क्या बुला? क्रूस पे से, हे पिता, इन्ह कर रहा है कि और अपने ही हाथों से काम करके परिश्रम करते हैं लोग हमें बुरा कहते हम आशीश देते हैं और वे सताते हम सहते हैं वे बद्णाम करते हैं हम विंती करते हैं आज जगत का खूलाँ और सब वस्तुओं की खुर्चन के समान ठेह रहे हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, हम जगत का फूरा है, कच्रा है, हमें सताया जा रहा है, और भला बुरा कहा जा रहा है, फिर भी हमें क्या करना है, उन लोगों को, अपने सताने वालों को आशीश देना है, है ना, औ गलातियों 3-14 में अगर हम देखें, तो यहां पर भी हम देखते हैं कि जो गलातियों 3-14 में, यह इसलिए हुआ कि अबरहाम की आशीश मसी इशू में अन्य जातियों तक पहुँचे और हम विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करें, जिसकी प्रत्राइब करें तिग्या हुई है, बहुत गंभीर और गूर बात यहां पर कहा गया है, कि हमें क्या करना है, पॉलूस प्राइब यहां बोल रहा है कि यह आशीश अबरहाम के द्वारा किसको दी गई? इशू मसी को, और इशू मसी ने अन्य जातियों में भी सू समचार प्रचार किया, सा अमरिया देश में वो गया, और भी जो लोग यहुदी नहीं थे इसराइल में भी, उन्हों के आपास भी जाकर कि उसने प्रचार किया, ठीक है ना? तो हम भी अन जाती से, मैं और आप भी अन जाती से, तो और हम यही विश्वास करते हैं कि हमारा प्रभुईश मसी मेरे औ आपके लिए ही तो इसमें सीव उपर आया, जिसने मेरे और आपके पापों को, श्रापों को, अपराधों को, सारे दंड को अपने उपर लिया, है ना? और लेकर के कुरूस की निंदनी मृत्यू सही, जब कि वो तो निर्दोश था, निश्कलंक था, फिर भी उसने विश्मसी के द्वारा, जब हम ये विश्वास करते कि नहीं, मेरा प्रभू मेरे लिए इस पृत्वी पर आया, और उसने इतने दुख उठा है, और कुरूस की मृत्यू सही, और तीसरे दिने वो जी उठा, और आज वो यूगानुयोग जीवित है, और आज वो पिता पर उस कह रहा है, और हम ये विश्वास करते हैं, और ये विश्वास उस आत्मा को प्राप करें, जिसकी प्रतिक गया हुए, हम विश्वास के दर उस आत्मा को प्राप करें, जिसकी प्रतिक पवितरात्मा है, तो पवितरात्मा हमारे अंदर है, हम में है, और पवितरात्मा क सामर्थ से ही हम आज आप आप देखिए कि हमारे पासबार भाई बहन जो अन्य अन्य भाषा में बोलते हैं वर्दान मिला है उनको बुद्धी का वर्दान मिला है ज्यान का वर्दान मिला है चंगाई का वर्दान मिला है उपदेश देने का वर्दान मिला है तो भविश्वा कि भाई बहर पूर और यह पवित्र आत्मा का बर्दान है और यह वरदान हमें कौन ने दिया है पिता कि हम पूइत्रात्मा के ले गवार्दान से महर बहर हो करके नजातियों को प्रभुष मश्य का सवाँ. आज मैं बिल्कुल ये गवाही देती हूं कि पास्टर कंचन मित्तल जो हैं उनकी प्रेयर मीटिंग को मैंने देखा पूना में भी देखा और नातपुर में भी देखा इतने पेशेंट इतने पेशेंट उनकी मीटिंग में आये और वो सब बहनों भायों आप विश्वास करि कि वह एक पेशंट आया था एक बहन की गवाही थी तुसको कैंसर था ब्रेस और पास्टर कंचन मित्तल जी ने उनके लिए प्राटन करी फोन पे और वो पंजाब से पस्टर कंचन मित्तल और ये बेटी डेली से और वह गवाही देने पूनाई और उसने गवाही दी कि मेरी मम्मा ने मना किया है और मेरी मम्मा पास्टर कंचन मित्तल प्रेयर में है तो और जब वो गई अंदर पूरा एक्जामीन हुआ अपरेशन से पहले सारे सारा जो भी मेडिकली उनका चेक अप हुआ तो बोला कि आखरी मूमेंट में कि नहीं इनको तो कुछ भी ऐसा नहीं गठान नहीं कुछ भी नहीं ऐसा और डॉक्टर भी बड़े आश्यर चकित रहे गए तो जबकि उस बहन ने बोला कि मैंने आप लो पहले ही बोला था कि मेरा ऑपरेशन नहीं होगा और वो फिर तुरंत आई और उसने छे तारिक को अपना 6 सेप्टेंबर 2023 को अपनी गवाई दी पूना में जहां कंचन मित्तल जी की प्रेयर मीटिंग थी तो देखिए ऐसा मेरी बेटी ने खुद गवाई दी वो नीचे ब क्लीफ नहीं हो कि कंचन मित्तल जी स्टेज से प्रेयर कर रही थी हर एक के लिए हर एक बीमारी के लिए और उसने चंगाई को प्राट किया तो देखिए यह सब पवित्रात्मा चंगाई वर्दान है और यह वर्दान एक आशिष के रूप में हमारे पासवानों के पास है प्रचारकों के पासमेर और आपके पास बी है कि हम जो लगा के प्रातना करते हैं तो यह वर्दान निशित रूप से चंगाई प्रातना के दवरां हमको ई नहीं है लेकिन प्रभुष मस्य हमारी प्रात्नों को सुनते हैं और जिसके लिए भी हम प्रात्ना करते हैं उन्हें चंगाई मिलती है और बहुत बड़े-बड़े आश्यर अभी कोरोना में बहनों भाईयों मेरे स्टाफ का एक सर है वो भी विश्वास प्रभु में 54% लंग्स डेमेज था उनको पाडर हॉस्पिटल में एड्मीट किया था और हम पूरी मंडली ने लौ लगाकर एक मन एक चितों करके जितने भी भाई बहन थे पाडर में जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए और हॉस्पिटल में एड्मीट थे उन्हें सब के लिए और इस पाडर में थी और पूरी मंडली ने इन दोनों पती पत्नी के लिए लौ लगा करके प्रात्ना की आज दोनों भले चंगे और मनिगिर सर ने आके जब पुल प्रसुष्ट हो गया और डॉक्टर ने बोला कि हाँ आब आप जा सकते हैं पब्लिक में फिर वो चर्च आए पा कि एक बाड मतब मेरी पर हम जब आप लोगों की भी अनगिनित गवाईयां है मैं जानती हूं इस बात और मुझे विश्वास है कि हमारा प्रभुष्वसी हमारे साथ हैं और हमारी प्रात्नों को सुनता है और हमारी जो हम मांगते हैं उसको आशिष देता है और आप आप देखिए आशिष कब फल्दाई होती है याकुब चार दस प्रभु के सामने दीन बनो तो वो तुम्हें शिरोमनी बनाएगा याकुब की पत्री में याकुब चार और उसका दस में हम देखते हैं प्रभु के सामने दीन बनो तो वो तुम्हें शिरोमनी बनाएगा हमें प्रभु के सामने दीन बनना है ना और जब हम नम्र बनते हैं दीन बनते हैं जहां हमारे प्रभु शुम्हें से तो देखी ना स्वर्ग का सारा वैभा है ना छोड़कर किस प्रिश्वी पर आया किस जीशन के लिए आया मेरे और आप के लिए तो कितना नम्र और दीन था वो उसने अधारन हमारे सामने रखा हुआ ठीक ना कि वह जितना नंब्र वो है उतने ही नम्र मुझे और आपको बनना है और तब हम क्या मनेंगे प्रभू के तो वह हमें क्या बनाएगा शिरोमणी बना तो अपने परमेश्वर से अपने सारे मन, प्राण, बुद्धी, शक्ति से प्रेम रखना, व्यवस्था विवरण 26 और उसका 16, तो मन से प्रेम रखना है हमको, फिर मन को अपने कंच्रोल में रखकर के परमेश्वर के और मन को फेरना है और जैसे निती बचन 16 का 32 में कहा गय है, निती बचन 16 और उसके 32 में, विलम से क्रोध करना, वीरता से और अपने मन को वश में रखना, नगर को जीत लेने से उत्तम है, अपने मन को अपने वश में करना, जैसे दाउद राजा ने बचन सहीता 103 में कहा है, हे मेरे मन, यहवा को धन्यक है, यहां पर भी बाशा सुलेमान इसी बात को कह रहा है, जो नगर को जीत लेने से उत्तम है, तो जब हम अपने मन को अपने वश में रखते हैं, और परमीश्वर की और अपने मन को फिर आते हैं, फिर देखिए आप आशिशों में कमी होती है क्या, बिल्कुल नहीं, बहुत पर आशिश, वो तो बोलता है, मैं आकाश के जोरो के, खोल के तुमारे लिए आशिश की वर्षा करता हूं की नहीं करता हूं, यह देखो, फिर है प्राण, तो प्राण, मती छे और उसके पच्चिस में, अगर हम देखे, मती छे और उसका पच्चिस, इसलिए ब मैं तुम से कहता हूं कि अपने प्राण के लिए यह चेंता ना करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पियेंगे, और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे, क्या प्राण भोजन से और शरीर वस्त से बढ़कर नहीं, तो प्रभुईष मसी ने और पुराने नियम में हम देखते हैं कि पिता परमिष्वर ने भी यही बात बोलिये कि हम सारे मन से, सारे प्राण से, तो बहुत बार क्या होता है कि हम मनुष्य हैं है ना सांसारिक्ता में मैं पढ़ जाते हैं सांसारिक्ता में हैं तो हम सब की चिंता करते हैं मन को भी अपने वस्मिन रहते हैं प्राण की जाधा चिंता करते हैं लेकिन यहां पर फर्स्ट बोला है प्रभु शुमसिन कि तुमक बोसे दबे लोगो मेरे पास आओ मैं कुमें विश्राम दूँगा तो हां पुप्रभática मसे को देना है और फिर बुड्धी तो बुड्धी से भी क्या है हमें पिता परमेश्वर की को वह बुद्धी की द्वारा भी हमें आंशिष प्राप्त होती है नीती बचन एक और उसका साथ यहवा का भह मानना बुद्धी का मूल है बुद्धी और शिक्षा को मूल ही लोग तुछे जानते हैं सबसे मुख्य बात कि हमें यहवा का भह मानना है है ना जब हम पिता परमेश्वर का भह मानते हैं बहनों भाईयों अपने जीवनों में तो निश्यत मानिये कि फिर हम संसार से और पाप से दूर रहते हैं शैतान को हम बिल्कुल आउसर नहीं देते हैं तो सबसे में क्या है हमें परमेश्वर का भह मानना है और और अगर हम देखें शक्ति तो जकरिया चार और उसका छे ना तो बल से और ना शक्ति से परंतु मेरी आत्मा के द्वारा होगा है ना परमेश्वर साब बोला है कि कोई बल से नहीं कोई शक्ति से नहीं परंतु मेरी आत्मा के द्वारा, है ना, जब दाउद के ऊपर परमीशिर की आत्मा उतरती थी, तो बल्ज उतरती थी, और दाउद किसी भी, कभी भी उसने उसको हार नहीं मिली, है ना, जब हम अपनी जीवन में देखते हैं, तो संसार में है, हो सकता है, बहुत बार हमारे को निराशा सांसारी को वे में घेरती है, हम निराश होते हैं, दुखी होते हैं, परन्तु एक आशा हमारे मन ने हैं, और वो क्या है, कि हमारे साथ हमारा पिता परमिश्वर है, और वो सब कुछ कर देगा, सब कुछ ठीक कर देगा, प्रभु शुमस्य हमार साथ है वो सब कुछ ठीक करेगा और हमें आशीशीत करेगा तो इस बात को हमको समझना है फिर प्रेम आखरी वाला है प्रेम बुद्धी शक्ति से प्रेम रख है तो सबसे आखरी है प्रेम यह होना तीन सोला इससे बढ़कर के एक अच्छा जो बचन है परमिशन का जो मतलब प्रेम का प्रगटी करन है कितना कितना सार्थक और कितना कहना चीए जब भी हम इस पद को पढ़ते हैं कि और परमिशन क्यों कि परमेशवर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उस न अपने एकलूता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश नहों परन्तु नस्त नहों परन्तु अनन्त जीवन पाए कितने अच्छी बात हैं यहीं कि परमिश्वर ने सबके लिए रास् कि यह जुना संदोर एक हां यह जय हाई है तो यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात वहनों और यहाँ पर पित Ain पर मेशरका अंपर्मैसितु आधिविती है ऐसा अथ में किसी ने इसके कम और छूल आग किन कि अव्मिते कविग में , ज कि त रहाना ताकि उसके द्वारा हमें अंअनंत जीवन मिले जब हम इस बात पर विश्वास करते हैं कि प्रभू इश्वमसरी मेरे लिए मेरे पापों के लिए मेरे श्रापों के लिए मेरे अपराधों के लिए मेरे दंड मुझ पर आना था उसने सब सह लिया जब मैं यह विश्वास करती हैं तब फिर देखिए आप और इस विश्वास में स्थिर रहते हैं और इस विश्वास में और आगे बढ़ते चले जाते हैं तो फिर आप देख़ीए की हमारे उपर प्रभु इश्य मसी की अनन्त आशिश है और सबसे बढ़ी आशिश क्या है पिता परमेश्वर की प्रभु इश्य मसी के साथ अनन्त जीवन, कितनी बड़ी बात है यह लोगा इस संसार का नहीं परन्तु प्रभु इश्य मसी चांगी उसके स्वर्गी राय में, अनंत जीवन के वारिश होते हैं हम, यहने कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी आशिष है यह पिता परमीशर की, क्योंकि उसका प्रेम मुझ पर आप पर है, सारी समस्त मानो जाती पर है, उसने किसी के साथ भेदभाव नहीं किया है, सब के समान सब के लिए करता है, चंद्रमा की रोशनी सब के लिए है, तो जब वो भेदभाव नहीं करता है, उसने सब को आशिष दिया है, और परंतु, अब स्वर्ग जाने कि जो बात है, या इश्वमसी के साथ अनंत जीवन की जो बात है, लेकि उसमें शर्थ है, जो कोई परमेश इस बात पर विश्वास करता है, है ना, कि उसने मेरे पापों को अपने उपर लिया, है ना, और उस कुरूस के मृत्तियों को साथ, और मर गया, काड़ा गया, और तीसरे दिन जीव था, और वो युगानु युग जीवी थे, और वो फिर से बादनों पर अपनी दुलहन क को लेने आने वाला है, है ना, यह हमारा विश्वास है, तो इस विश्वास में हम और अधिक मजबूर बनते चले जाएं, और परमिश्वर का प्रेम निश्यत रूप से हमारे साथ है, और परमिश्वर की नाम बनाम आशिश हमारे साथ है, जो आशिश अभी हमने देखा, बजन सरीता 128 में तो आज हमने वचनों के द्वारा ये बात सीखी कि आशीश क्या है और किनें मिलती है कं मिलती है और हमें भी आशीश कैसे मिल सकती है और हम प्रभु में जब अंशंश बढ़ते हैं शैने शैने बढ़ते हैं और जब हम पवित्रात्मा पिता को अउसर देते हैं कि वो हमारे जीवन में आए और हमारे जीवन का संचारन पवित्रात्मा पिता करें फिर आप देखिए कि पवित्रात्मा आपको बहुत असी बातों में गाइट करता है, आज एक छोटी से गभाही देना चाहूंगी, आज हमारे चर्च में एनाउंसमेंट हुआ कि चर्च के बाद महिला समाज भी होगी, और यूथ मीटिंग भी होगी, तो रुक जाए, महिलाय रुक जाए और नौ जवान बच्चे जो है, संचाली का है, महिला समाज की, उसने मेरे से पूछा कि दीदी, आप बोलेंगी, क्या मैंने का बिल्कुल बोलूँगी, और मैंने बताया कि पवित्रात्मा कबूतर के नाई इश्यू मसीद पर, कबूतर के ही, कबूतर को ही क्यों चुना, पिता परमिश्वर ने, पवित्र परात्मा कबूतर के प्रतीक की रूप में आया, किस प्रकार से आया, और क्यों आया, तो जबकि बहुत जादा मेरे स्टेडी नहीं थी, लेकिन जब हमने प्रात्ना करा, और मैंने भी प्रात्ना करके, पवित्रात्मा को सिसामर्थ मांगी, तो मैं कबूतर को ही क्यों चु चुट है शापान का जिक्र है और कौउओं का जिक्र है कोई ने घाना खिलाया था तो जहना का मत्तब यह है कि परन्तुर पर्मिश्व्वर पिता ने केवल कभूतर को चुना है तो कभूतर में ऐसी क्या खासियत है जो परमिश्य पिता ने उसे पवित्रात्मा के रूप में के पवित्रात्मा का एक प्रती की रूप में वो उसकी उपर आया ना पवित्रात्मा कमुतर की नाई उत्रा तो ये बात बताई मैंने अपनी भेहनों को तो क्या है देखिए जब हम पवित्रात्मा की साम प्रभुष्युमस्य और प्रभुष्युमस्य और प्रभुष्युमस्य और प्रभुष्युमस्य और प्रभुष्युमस्य और प्रभुष्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस्युमस कर रहे हैं और पवित्रात्मा से सामर्थ मांगते हुए कर रहे हैं तो निशित जानिये कि हमारे साथ में भी पवित्रात्मा है और पवित्रात्मा की सामर्थ से ही हम वचन की सेवकाई करते हैं कि नौ वर्दान है ना बुद्धी का ज्यान का चंगाई का भविश्वानी का औ और अन्यान भाषा बोलने का तो ये वर्दान भी हमें पिता परमिश्वर के द्वारा प्राप्त होते हैं और पवित्रात्मा की सामत से हम भरतूर रहते हैं तो आज हमने ये कितिनी सारी आशिशों के बारे में समझा और सीखा कि ये ब्लेसिंग ये गिफ्ट ऑफ गॉड हमे कब और कैसे और क्या किस प्रकार से प्राप्त होती है है ना आई हम चोटी सी प्राप्तना करते हैं धन्यवाद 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 पिता परमिश्वर धन्यवाद प्यारी इश्वर धन्यवाद पिता धन्यवाद पवित्रात्मा पिता तेरी इस्तूती हो तेरी जहज परबजी वचन के द्वारा प्रबजी हमने सीखा समझा कि तीरी आशिषे अपरमपार है और प्रंतुस के साथ प्रतिग्या यह है कि हमको तेरी पीछे चलना है तेरे भ्हे में चलना है पिता परबजे और बजन सहिता 128 में जो आशिषे तुने परिवार में दी है हम सब की आत्मा है और अधिक दढ़ाहिजाए मजर्बूत की जाए हमारी आत्मा सामर्थ को पराप्त करें पिता binding निज़ Um अभी तेरे सुसमचार प्रचाय सुनाया जा रहा है हर एक शोता और हर एक वक्ता पर तेरी नाम बना माशिशों हां पिता परमेश्वर तुस्य यही विंतिवर प्रात्ना है पिता जब कि तेरे बेटे काना बहुत निकट है हम सब आत्मा में जीवित रहके उससे मिलने पाए पिता तुसरी विंति विंतिवर परात्ना है हम सब को Tucson saamatsablya website पिता पवितरात्मा की सामर से हम सब भरपूर आए जितने भी भाई पहन मौसम की बिमारि tới पीवर्य से पिवरित है यह कोई गंभीर बिमारी से पिवीत है दया Lebanon पिता हरे है प्रभुष मसी के प्रभुष मीठे नाम में नाम बनाम चंगाई दे पिता तुस्य यहीं विंति और प्राथ नहीं पिता जहां पर बाढ़ आ गई है पिता तिनिक पानी गिरा है उन घरों को भी पिता उन लोगों के लिए तुस्से मांगती हूं कि उन पर भी तेरी प्रभुष मसी का आना बहुत निकट है और हमारे प्रभुष मसी का आना बहुत निकट है और हम हम सब प्रभजी उसके साथ प्रभजी उसकी बुलहन के रूप में तेरे पास आनेटे पाए early vibes Allah हर लेक आत्मा को प्रभजी और अधिक मजमूत कर कि हम कियμε कि देरे बेटे पर पर शौजी जीद से अंगीकार करते हुए मन्ढ आत्मा से उसे अपना उध्वार कर तस्विकार करें पिता और उसके साथ तेरे स्वरगी राज में आने पाए प्रभु जी जैसे पुछ चाहता है पिता परने श फेस्बुक लाइप के सारे भाई बहनों को सारे पाजबानों को उनके परिवार को पिता तेरे सामर्ती हाथ में सौपती हुई शुराजा हर एक के घरों की कमी धोटियों को तु जानता है और तु भी पूरी करने हा रहा है मैं अपने छोटे भाई पास्टर आदरनी पास्बान अनुपम डेवीड जी को उनकी पत्नी को बच्चों को भी पिता और आदरनी पास्बान कपिन शर्मा जी को और पिता और भी जितने पास्बान है पिता उन सब को भी तेरे सामर्ती हाथ में सौपती हुई हर एक पे तेरी नाम बनाम आशिशो पवित्रात्मा की सामर्स सब को भरपूर कर पिता परमेश्व हाँ पिता परमेश्व तुसी यही विंति और प्रात्ना है हर एक पे तेरी तरह अनुगरह तेरी कृपा बनी रहे पिता तेरी आशिष बनी रहे, तुसरी यही विंति और ग्रातना है, सारा आदर इज़त महिमा तेरी चर्णों में, ये छोटी सी विंति तेरे एक लोते बेटे मेरे उध्धार के करता, जीवन के दाता, मेरे मुक्ति दाता, प्रभु इश्य मसी के पवित्र और मीछे नाम में होके मांगती हूँ, दया करके स्वर्गी राज में, इस छोटी सी दुआ को ग्रहन कर, आमी, आमी और आमी, ये आख समी को जै मसी की